तो क्या हाल है मेरे भाइयों, मैं हाजिर हूँ नए वीडियो के साथ। और यहाँ पे आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि जो आपका CIBIL Score होता है और और स्कोर आता है, मैं आपको CRED App में ले जाके आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको अपना CIBIL Score वगैरह चेक करना है। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे पहले ही देख चुके हैं, तो ये बेसिकली बहुत ही सिंपल है। बहुत लोगों को क्रेड के बारे में पता है। अगर आपको नहीं पता CRED App क्या होता है तो उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाया हूँ, आप जाके देख सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में मैं बस इतना ही दिखाऊंगा कि जो आपका CIBIL Score होता है उसको कैसे चेक करते हैं CRED App के ज़रिए। तो यहाँ पे पूरा डिटेल आपको आपका जो क्रेडिट हिस्ट्री रहेगा वो पूरा दिखाएगा, मतलब आप कब कब लोन लिए थे, कब लोन नहीं लिए थे, कब आपका आ, मतलब कितना अमाउंट ड्यू है, कौन कौन से credit card वगैरह आप चलाते हैं, आप पूरा डिटेल इसमें CRED App में देख सकते हैं। तो पहले यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे अपने CRED App में चले जाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं अपना CRED App ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद देखिए आपको होम पेज पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, जैसा कि आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा बहुत सारा यहाँ पे देखिए फीचर्स दिखाएगा आपको। तो यहाँ पे अलग-अलग फीचर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, ऑफर्स देखने के लिए मिलेंगे। तो आपको देखिए यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा कंट्रोल का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे कंट्रोल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे रिमोट कंट्रोल का वेरियस ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए आपको एक और ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देखिए क्रेडिट पे रेफर करेंगे 750, उसके नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा चेक credit score, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे CIBIL Score नहीं है, लेकिन बेसिकली क्या होता है एक्सपीरियंस स्कोर और C R F, C R I F score होता है। तो ये सिमिलर रहता है सिबिल से, लेकिन सिबिल को ज़्यादा मतलब अहमियत दी जाती है, इंपॉर्टेंस दिया जाता है। लेकिन इसके ज़रिए भी आप अपना जो सिबिल वगैरह है उसे चेक कर सकते हैं। तब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए मैं आपको पहले एक्सपीरियन का, यहाँ पे देखिए एक्सपीरियन का जो मेरा रिपोर्ट है, व्यू रिपोर्ट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे व्यू रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जितने भी मेरा जो लोन वगैरह अभी एक्टिव है वो सब यहाँ पे दिखाएगा, जितने मेरे credit card हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगर आप इसका डिटेल व्यू चाहते हैं कि ये आपका जो जैसे कि एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मेरा I D F C first bank का यहाँ पे देखिए फोर थाउजेंड का है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए कितना कितना टाइम टू टाइम पेमेंट हुआ है वो सब आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको कोई इशू मिलता है इसमें तो आप यहाँ पे देखिए रिपोर्ट एंड इशू के ऊपर आप क्लिक करके अपना जो, जो भी क्वेरी है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस हैं, आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो प्रीवियस लोन्स मेरे देखिए यहाँ पे प्रीवियस लोन्स है मेरे ये सब, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखिए वेरियस ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे भी आपका ऑन टाइम पेमेंट कितना है, हंड्रेड परसेंट एक्सीलेंट है। मेरा क्रेडिट यूटिलाइजेशन कितना है, फोर्टी थ्री परसेंट है। क्रेडिट एज मतलब आप कब से लोन लेना स्टार्ट किए हैं, यहाँ पे देखिए मेरा टू इयर्स तक हो चुका है। न्यू क्रेडिट अकाउंट कि मतलब आपके जो सिबिल है कौन कौन से बैंक वालों ने चेक किया है, अपडेट मतलब अपडेट किया है कि आपको आ, कौन से credit card के लिए एलिजिबल है कि नहीं, वो चेक करने चेक कराएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए न्यू क्रेडिट अकाउंट देखने के लिए मिलेगा। और क्रेडिट मिक्स मतलब आप कौन कौन से बैंक से कितने कितने बैंक से आप अपना लोन वगैरह लिए हैं, तो इस तरीके से आप अपना पूरा यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हर मंथ आपको ये अपडेट करने के लिए देता है। अभी देखिए यहाँ पे update score in twenty five days, तो मैं इसके पहले ही अपडेट किया था तो इसके लिए मेरे को अपडेट का ऑप्शन नहीं है। तो ये मेरा एटी एट एट टू है। अब ये ये बात हो गई एक्सपीरियंस स्कोर की। अब नीचे एक और स्कोर है, देखिए यहाँ पे C R I F C R I F score, इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए सेम जैसे कि प्रीवियस में सी आर आई एफ में जो दिखा रहा था वही सब इसमें भी आपको दिखा रहा है, मतलब जो प्रीवियस वाला एक्सपीरियंस स्कोर था वही है। तो यहाँ पे देखिए मेरा credit card है, डेबिट कार्ड के लोन्स हैं और भी वगैरह लोन्स हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग। तो सेम ही प्रोसीजर है, बस थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ डिफर, डिफर करता है, ये डिपेंड करता है कि कौन इसे चला रहा है, मतलब कौन इसे मैनेज कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोनों मेरा सेम है। तो इस तरीके से आपको अपना जो CIBIL Score है, सॉरी सिबिल नहीं बोल सकते हैं, लेकिन एक तरह से सिबिल ही कह सकते हैं आप, एक्सपीरियन और सी आर एफ, अगर ये भी आपका अच्छा रहता है तो इसके ज़रिए भी आपको लोन मिलता है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं और आपको बता दूँ, अगर आप CRED App के मेंबर हैं तो आपको ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, मतलब आपको कोई भी पेमेंट वगैरह नहीं देना है। आप इजीली अपना जो एक्सपीरियंस स्कोर और C R F C R I F score है इजीली देख सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम फेस करने के लिए नहीं मिलेगी। और यहाँ पे देखिए जब भी हर मंथ, पहले क्या होता था कि क्रेड में हर मंथ अपडेट करने के लिए जो आपका व्यू रिपोर्ट है यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखिए अपडेट का जैसे ऑप्शन आ गया यहाँ पे update score in twenty five days, तो यहाँ पे अपडेट करने के लिए आपको वन थाउजेंड क्रेड कॉइन्स लगते थे, पहले था वो, अभी आपको कोई भी क्रेड कॉइन्स वगैरह नहीं लगते हैं। आप इजीली अपना जो एक्सपीरियंस स्कोर और सी आर एफ स्कोर है ईजिली यहाँ से फेच कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई डाउट है, सवाल है इससे रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या CRED App से रिलेटेड और भी credit card से रिलेटेड। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है बने रहे हमारे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।